इस बारे में मैं थोड़े से आपको डिटेल में एक्स्प्लेंग भी करना चाहूंगा और समझाना भी चाहूंगा। ग्रफतारी के समझ में बहुत सारी गाइडलाइन्स हैं और दंट प्रक्रिया सहिता की धारा 41 आदी में प्रावधान किये हुए हैं कि कैसे ग्रफतारी करनी है और ग्रफतारी के समय पुलिस को क्या क्या कारवाईया करनी हैं और उसके क्या प्रावधान हैं और साथ-साथ के लिए सजा निधारित है और उस सजा में कोई व्यक्ति को एप्रेहंट किया जाता है तो उसके में है कि यदि इंवेस्टिगेटिंग आउफिसर कन्विंस है कि इस व्यक्ति जिरफतारी जरूरी है क्योंकि यह है एविडेंस के साथ टेंपर कर सकता है गवाहों को धंका बका सकता है और वो आगे इंवेस्टिगेशन में सहयोग नहीं करेगा तो वो उनकी गिरफतारी का फोर्ट में प्रोड्यूस करें और वो कारण भी लिखे है क्यों गिरफतार क्रेया किया गया उसको इसी तरह से यह भी है कि यदि इंवेस्टिगेशन में सहयोग करेगा जब भी बुलाया जाएगा वो इंवेस्टिगेशन के लिए आएगा नोटिस और बॉंड जो आपने कहा कि वो तोर्ट में हाजिर होगा जब भी बुलाया जाएगा और नियाले में उपस्कति अपनी देता रहेगा तो वह है उसको उस नोटिस और बॉंड बे करते भी ग्रफतारी नहीं भी कर सकता है और उसके कारण भी लिखतेगा वो कारण डेने की लिए तो यह है प्रावधान अब जैसे दूसी चीज आपने कही कि जेलों में क्यादियों की संख्या ज्यादा ना हो तो उसके लिए ग्रह विभाग मे और जेल में बहुत सारी जवस्थाएं की हैं जो नए अभ्युक्त पकड़े जाएंगे उनके लिए तो जेल एर्मार्ट किये हैं कि किसी जिले से यदि महिला कैदी या पुरुष कैदी किसी की ग्रफतारी हुई तो पहले उसको नियाले में प्रोडूस करने से पहले उसकी प्रोडूस के बारे में हमारा एक रहा है कि हम क्वालिटेटिव ग्रफतारी पर विश्वास रखेंगे और उसी तरह के इंस्पेक्शन्स, फील्ड ओप्सर्स हो भी है कि क्वालिटेटिव ग्रफतारी ग्रफतारी ऐसे व्यक्ति की हो जिसकी ग्रफतारी होने से आपके अपरात पर नेंदरन में मदद मिले लोगों के बीच आपका विश्वास बढ़े पुलिस का विश्वास ब इस फील्ड को भी दिया हुआ है